5 जून 2023 आज का राशिफल नमस्कार आप सभी का स्वागत है एस्ट्रो योगी के हिंदी यूट्यूब चैनल में ओम नमस्शिवाय कहकर शुरुआत करते हैं हम अपने वीडियो की जाने बिजनस में किसे होगा फाइदा और किसे नुकसान हेल्थ का कैसे रखे ध्यान नौकरी में आज आपका दिन कैसा रहेगा क्या आपको मिलेगा आपकी सपनों का पार्टनर आज ऐसे हर सवाल का जवाब पाने के लिए डाउनलोड करें आस्ट्रो योगिया और कंसल्ट करें अपनी फेवरिट आस्ट्रो लॉजर से वो भी 100% प्राइविसी के साथ अब जानते हैं आज का पंचांग 5 जून 2023 दिन सोमवार विक्रम समवत 2080 शक समवत 1945 हिंदु पंचांग के अनुसार मास अशाड है पक्ष कृष्ण पक्ष है और रितू ग्रिश्म रितू है आज प्रुति प्धा इथि सुपह 6.38 तक रहेगी डित्या सुपह 3.48 तक रहेगी इसके बाद प्रुतिया सिथी लग जाएऎगी बच्ष बुटि नक्षथर आज पुर्वा शाणा नक्षथर लग जाएगा आज बनने वाला योग साध्ययोग सुभा आठ बचकर उन्चास मिनिट तक रहेगा इसके बाद शुभ योग लग जाएगा चंद्रवा धनु राशी में गोचर करेंगे इस समय सूर्य व्रशिव राशी में गोचर करेंगे आज सूर्य उदय सुभा पाँच बचकर तेईस मिनिट पर होगा सुर्यास्त शाम साथ बचकर सोला मिनिट पर होगा आज चंद्रवदय आठ बचकर पचपन मिनिट पर होगा चलिए इसके बाद जान लेते हैं शुभ मूरत आज अभिजीत मूरत सुभा ग्यारा बचकर बावन मिनिट से दुपहर 12 बचकर 48 मिनिट तक रहेगा अब बात कर लेते हैं राहुकाल की राहुकाल में सभी इंपोर्टन्ट और सारे ही शुभकार्य करना वर्जित माना गया है तो आज राहुकाल सुभा 7 बचकर 7 मिनिट से शुरू होगा शाम 8 बचकर 51 मिनिट तक रहेगा मेश राशी के जातक धनू राशी में चंद्रमा के गोचर के कारण आज आपके अंदर आत्मा विश्वास भरा हुआ रहेगा आप अपने बात को अपने विचारों को सबसे उपर रख सकते हैं आज आज आप अपने निरने को सबसे उपर रखेंगे यह आपको आपके लक्षियों के करीब लेकर जाएगा आपने जो गोल सेट कियों हैं अपने लिए उसके करीब आपको लेकर जाएगा अगर आज love life की बात करें तो आप से रिष्टे अच्छे कर सकते हैं आज आप अपने साथी की जरूरतों को लेकर आज आज आपको इमांदार रहना चाहिए आपको समझना चाहिए कि आपके पार्टनर की क्या जरूरते हैं अगर करियर की बात की जाए तो आज आप अपने करियर को बदलने के बारे में सोचेंगे नौकरी को बदलने के बारे में सोचेंगे क्योंकि जहां पर आप काम कर रहे हैं वहां पर आपको काम का बोज बहुत जादा महसूस होगा आज तो आप अपने लिए एक नई नौकरी धूंडेंगे नया कोई अफसर ढूंडेंगे आज फाइनांस की बात की जाए तो भी मैं कहूंगी कि अगर आप बिजनस में हैं तो आप अपने करियर को चेंज करने के बारे में सोचेंगे और आपके काम का बोज बढ़ता हुआ दिख रहा है आज कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि बहुत जादा प्रेशराइजड आप फील कर सकते हैं आज आपको अपनी सेहत का ध्यान भी देना चाहिए साफधानी बरतनी चाहिए सेहत में आज के दिन आपका लखी कलर ब्लू रहेगा नीला रंग आपके लिए लखी है शाम को चार से पांच के बीच का समय आपके लिए राशी के जातक 5 जून 2023 धनू राशी में चद्रमा के गोचर के कारण आज आपको चिरचिड़ापन महसूस हो सकता है आज आप थोड़ा कमजोर महसूस करेंगे इसलिए कोई भी इंपोर्टन डिसिजिजिन कोई भी इंपोर्टन निर्नय आज लेने के लिए सही समय नहीं ह आपकी लव लाइफ की बात कर लेते हैं तो लव लाइफ में आज आप अपने पार्टनर को कहीं घूमने जाने के लिए मना सकते हैं काफी समय से आपका मन था कहीं घूमने जाने का तो आज हो देना है जब आपके पार्टनर आपकी बात मानेंगे इसलिए आप उने मना सकत तो आगे बढ़िए क्योंकि भविश्य में आपको इसकी जरूरत पढ़ने वाली है और अगर आज आप उपनी नौकरी धूनने जाते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा समय है आपको अच्छी नौकरी मिलेगी भी और आपको आसानी रहेगी finance की बात कर लेते हैं financial च्छी मुझे लगता है मजबूत होगी और मजबूत करने के लिए आप काफी कुछ करेंगे आज आपको अपने साथ अपने ओफिस के लोगों के साथ सबके साथ कदम से कदम मिला कर चलने की जरूरत है सब के साथ बात चीत करें, सब के साथ network बिल्ड करें आपके लिए बहुत जादा important है आज आप कोई निवेश करने के बारे में भी सोथ सकते हैं लेकिन बहुत सोथ समझके ही आगे बढ़िएगा कोई भी important decision लेने के लिए सही दिन नहीं है आपके लिए जो lucky color आज रहने वाला है वो मेरून रहेगा और आपके लिए जो lucky समय है जब आप महत्वपूर्ण कारियर कर सकते हैं तो वो है 2-3 के बीच का समय है आज के दिन आपको मांसिक गुसा अगर आता है जिससे आपका दिमाग शान्त रहेगा मितुर्ण राशी के जातक 5 जून 2023 धनुराशी में चंद्वा के गोचर के कारण आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा बना रहेगा आज के दिन अगर आप student हैं आपके लिए बहुत अच्छा है आपको सैपाखियों से बहुत अच्छा support मिलते हुए दिख रहा है अगर आप किसी नौकरी में हैं तो definitely career की मामले में आपका दिन बहुत अच्छा है आफिस में आपको अपने bosses से अपने colleagues से support मिलेगा नया आत्म विश्वास आपके अंदर जगेगा health की बात कर लेते हैं तो health का आज आपको थोड़ा ख्याल रखना चाहिए आज का दिन आपके लिए महत्वपूर्ण है क्यूंकि आज आप अपने शिक्षा को बढ़ाने के बारे में आज आप अपने skills को बढ़ाने के बारे में सोच सकते हैं लव लाइफ की बात कर लेते हैं तो आज आपको अपने partner के साथ थोड़ा समय बिताने के बारे में सोचना चाहिए एक दूसरे के पीच में आ रहे हैं मिसंड स्टैंडिंग्स को दूर करना चाहिए लखी कलर आपके लिए आज मेरून है करक राशी के जातक 5 जून 2013 दनुराशी में चंद्रमा के गोचर के कारण आज आपको बुद्धी से काम लेना चाहिए सोच समझ कर काम लेना चाहिए बिना सोचे कोई भी काम ना करें थोड़ा रुकिए फिर आके बढ़िए एकदम से किसी डिसिजन पर मत पहुचिए आज के दिन करियर के मामले में भी आपके फायदे हो सकते हैं नए कौशल आत्म विश्वास को बढ़ावा मिलेगा आज के दिन आप काफी confident महसूस कर सकते हैं लव लाइफ की बात करें तो आज आप अपने पार्टनर के साथ कही enjoy करने का plan कर सकते हैं टेंशन से भरी हुई life से थोड़ा सा समय निकाल कर enjoy ज़रूर करना चाहिए आपको अपने पार्टनर के साथ इससे आपके रिष्टे उनके साथ बहुत बहुत बहतर होंगे बहुत अच्छे होंगे career की बात कर लेते हैं तो आप आज positive feel करेंगे career के मामले में लेकिन काम का बोज तो बढ़ता हुआ ही दिख रहा है still आप positive ही feel करेंगे और अपने काम को बहुत सही तरीके से execute कर पाएंगे देखिए positivity के साथ जब आप कोई काम करते हैं तो वो अपने आप ही easy हो जाता है आपको उसका burden नहीं लगता है उसका बोज नहीं लगता है अपने उपर health की बात करें तो आपको अपने health से संबंदी की रहाओं पर ध्यान देना चाहिए health संबंदी जो भी आपको तकलीफ है उसको तुरंग जाकर doctor को दिखाना है ignore नहीं करना है आप अपने मित्रों के साथ भी आज अच्छा समय बिता सकते हैं दोस्तों के साथ बहुत अच्छा समय आप बिता सकते हैं लाल कलर आपके लिए आज लखी रहेगा सुबह 10 बज़े से 11 बज़े तक का समय आपके लिए महत्व पूर्ण है सिंग राशी यजा तक 5 जून 2023 धनु राशी में चंद्रमा के गोचर के कारण आज आपको साथान रहना चाहिए बेकार के मुद्दों से, बेकार की बातों से, बेकार की जगाओं से अपने आपको दूर रखिए जितना जादा आप इन चीजों का ख्याल रखेंगे ना आपका दिन आज बहुत अच्छा बीतेगा लव लाइफ की बात कर लेते हैं, तो आज आपको अपनी लव लाइफ में कुछ नयापन महसूस होगा आज आप अपने पार्टनर के साथ बहुत अच्छा समय बिताएंगे आप लोग बहुत समय से एक साथ हैं, लेकिन ये जो स्पार्क और स्पाइस आज आपको फील होगा आज जो आपको नयापन फील होगा, वो कुछ अलग ही होगा आज आप कही डेट पर जाने की प्लान कर सकते हैं, कही मूवीज जाने की प्लान कर सकते हैं आज के दिन आप मनुरंजन की गतिविद्यों में बहुत जादा involved रहेंगे तो मुझे लगता है कि आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा बीतने वाला है, बहुत अच्छा आप महसूस करेंगे आज Finance की बात कर लेते हैं अच्छी तरीके से की गई Planning आपको आज बहुत अच्छा फाइदा पहुचा सकती है तो Finances में अगर कोई Investment करनी है तो वो बहुत Planning के साथ और किसी Expert Advice के साथ अगर आप करते हैं तो आपको वो बहुत फाइदा पहुचाएगी Career की बात कर लेते हैं अब देखिए, आप Self-Motivated रहेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा अगर आप चाहेंगे कि दूसरे लोग आपकी काम की तारीफ करें तो वो तो आज होने वाला नहीं है लेकिन Demotivate नहीं होना है इस बात से आपने बहुत अच्छा काम किया है और आगे भी करते रहें जितनी मेहनत आपने की है उसका लाव आपको जरूर मिलेगा लेकिन यह expectation रखना कि कोई और आकर आपकी तारीफ करें आज बिल्कुल मत रखिएगा आज के दिन आपके लिए जो समय लखी रहने वाला है वो है चार से पांच के बीच का समय और bright colors आज आप पहन सकते हैं या bright colors अपने साथ carry गर सकते हैं इससे आपका दिन बहुत ही अच्छा बीचेगा कन्या राशी के जातक धनू राशी में चंद्रमा के गोचर के कारण आज के दिन आपको अपने बारे में सोचना चाहिए आपने इतनी महनत करी है जहां आप पहुँचे हैं वहां आप कैसे पहुँचे हैं ये तो आप ही को पता है तो थोड़ा समय आप अपने साथ बताएं अपने बारे में सोचें अपने सफर के बारे में सोचें कि कैसा रहा है आपका ये सफर कैसे आपने इतनी मेहनत करके आज आप जहाँ हैं वहाँ पहुच पाएं हैं ये सब आप अगर सोचते हैं तो आज के दिन आपको बहुत सारी बाते अपने बारे में जानने को मिलेंगी Love Life के बारे में बात करें दें Love Life के मामले में आज आप थोड़ा negative feel कर सकते हैं कि आपके partner जो हैं वो बहुत ही normal रहेंगे romantic रहेंगे लेकिन आपके अंदर negativity रहेगी कुछ दिनों से आप दोनों के बीच में जो issues चल रहे हैं उसको लेकर आप किसी decision पर पहुँच सकते हैं करियर की बात कर लेते हैं करियर की मामले में आपका देन बहुत अच्छा है लेकिर अगर आज आप अपने boss को imprest करना चाते हैं तो आगे बढ़िए अपने boss की नजर में आई इंसे बात चीट करिये और उनको इंप्रेस करने के लिए आप जो भी करना चाहते हैं वह आप आज कर सकते हैं अगर आप प्रमोशन एक्सपेक्ट कर रहे हैं चाहते हैं अपका प्रमोशन हो जाए तो डेफिनितली आपको अपने बॉस के साथ अपने रिलेशन अच्छे बनाने पड़ेंगे उनकी नजर में जाना पड़ेगा इससे आपको आगया चलकर आर्थिक फाइदा भी होने वाला है इसलिए आज के दिन इस चीज़ पर फोकस करें हैं है तो कुछ समय से अगर कोई आपको हैल्थ में इशूस चल रहे थे तो वह आज सॉल्व होते हुए दिख रहे हैं लेकिन फिर भी आपक के लिए स्काई ब्लू आसमानी रंग लखी रहेगा तुला राशी के जातक पांच जून दोहजार देज धनुराशी में चंद्रमा के गोचर के कारण आज आप कुछ प्रॉब्लम से गुजर सकते हैं आज आपको अपना मन शांत रखना चाहिए हो सकता है कि आपके मन की व बहुत जादा मूद स्विंग्स फील करेंगे उसकी वज़से आप अपने परिवार जनों को या अपने आसपास के लोगों को दुख पहुंचा सकते हैं इसने ध्यान रहे कि आप अपने मन पर काबू रखें आज अपने प्रिय जनों को किसी भी तरीके का दुख ना पहु करेंगे इस बात का खास ख्याल रहे करियर की बात कर लेते हैं तो करियर में आज आपका दिन बहुत अच्छा है आप आज ऐसा कुछ कर दिखा सकते हैं जो आपने सोचा भी नहीं होगा खुद कुछ बहुत ही यूनीक कुछ बहुत ही अच्छा जिससे आपके करियर में आपको आज सोचना चाहिए, लखी कलर आपका आज नीला रहेगा, दोपेर साड़े बारा से दो के बीच का समय आपके लिए महत्वपून रहेगा विश्यक राशी के जातक 5 जून 2013, धनुराशी में चंद्रमा के गोचर के कारण आज आपका दिन बहुत ही अच्छा बीचने वाला है आज के दिन आप बहुत खुश रहेंगे, मौज मस्ती फील करेंगे, अपने दोस्तों के साथ समय बिताएंगे और मनुरंजन में आप अपना समय बिताएंगे आज के दिन आपके लिए खुशियों से भरा रहेगा, लाब से भरा हुआ रहेगा आज आप अपने दोस्तों को प्रोट साहित कर सकते हैं आज आप अपने दोस्तों के साथ बहुत अच्छा समय बिता सकते हैं लव लाइफ की बात की जाए तो आज एक नया जोश आपको फील होगा अपने लव लाइफ में आप अपने partner के साथ बहुत अच्छा समय बिता सकेंगे आज, उनके साथ आप कहीं बाहर घुमने जाने का plan कर सकते हैं, उनके साथ बैट कर, उनके बारे में आप जानने की कोशिश कर सकते हैं, वो क्या चाहते हैं, क्या नहीं चाहते हैं, उनसे discuss कर सकते हैं, आज का दिन प्रमोशन के बारे में अगर बात करना चाहते हैं तो कर सकते हैं आपके लिए positive answers रहेंगे finance की बात कर लेते हैं तो finance में मुझे लगता है आज आपको कोई बड़ा आर्थिक लाब हो सकता है बहुत अच्छे अच्छे decisions आज आप ले सकते हैं financial मामले में तो अगर investment प्लान कर रहे हैं तो आप कर सकते हैं आज आगे बात कर लेते हैं आपकी health के बारे में तो health में मुझे लगता है आपका दिन बहुत अच्छा है आपके सारी problems आज दूर होते हुए दिख रही हैं साथी साथ अगर आपके किसी भी कारे में रुकावट आ रही थी health related किसी चीज में आपके रुकावट आ रही थी तो वो रुकावट आज दूर होते हुए दिख रही है आपके लिए गुलाबी रंग आज लखी रहेगा दोपहर साड़े तीन से पांच के बीच का समय आपके लिए महत्वपूर्ण है धनुराशी के जातक धनुराशी में चंद्रमा के गोचर के कारण आज आप अपने नियर डियर वान्स अपने प्यार करने वाले अपने परिवार जनों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं आज का दिन आपके लिए बेहद अच्छा है आज के दिन आप अपने पार्टनर के साथ बहुत अच्छा समय बिता सकते हैं आज आपके शादी फिक्स हो सकती है अगर शादी नहीं होई है तो करियर की बात कर लेते हैं तो करियर में कोई भी महत्वपूर्ण डिसिजन सोथ समझ के ले आपके साथ ही आपके जो पार्टनर है वो आपका साथ देंगे आपके फिनांसिस के बारे में बात कर लेते हैं तो आज के लिए दिन बहुत अच्छा है, सोच समझकर आप invest कर सकते हैं इवन अगर आप कोई और चीज में investments प्लान कर रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए अच्छा है, आपके लिए lab लेकर आएगा तो सोच समझकर अपना decision लें और आगे बढ़ें सफेद रंग आपके लिए लखी रहेगा और दोपहर एक बज़े तक का समय, ग्यारा से एक के बीच का समय आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा महत्वपूल ने ज़रूरी काम इस समय में आप कर सकते हैं मकर राशी के जातक 5 जून 2013 धनुराशी में चंद्रमा के गोचर की कारण आपको आज फिनांशल प्रॉब्लिम से गुजरना पड़ सकता है धैरे से काम ने आज के दिन फिनांशल डिसिजन बहुत सोच समझ कर लें बहुत कोशिश करने के बाद भी आप आज अपने खर्चों को रोक नहीं पाएंगे ये सिति जल्द ही खतम हो जाएगी इसलिए जादा चिंता ना करें अपनी भावनाओं को काबू में रखें ये आपके फ्यूचर में एफेक्ट कर सकता है लव लाइफ की बात कर लेते हैं तो आज आपके रिलेशनशिप कोई नया मोड ले सकती है अगर शादी फिक्स नहीं हुई है तो हो सकती है आज के दिन अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने पर ध्यान दीजिए जो जिम्मेदारियों आपकी हैं पहले उन्हें आप पूरा करें उसके बाद ही आप आगे किसी और चीज के बारे में सोचें करियर की बात कर लेते हैं तो आपको चाहे जितनी मेहनत करनी पड़े आज करिये क्योंकि यही आपके काम आएगा हौसला रखे, धहरे रखे, चीजें आपके फेवर में होती चली जाएंगी धीरे-धीरे आर्थिक सफलता आपको मिलेगी अगर आप आज सोच समझकर फिनाशल डिसिजिन्स लेते हैं आज के दिन आप अपने निर्धारित गोल्स को जो फिनाशल गोल्स हैं आपके उनको आप अचीव कर पाएंगे तो सोच समझकर अपने डिसिजिन्स लीजिए और प्रयास जारी रखे हेल्थ में आज आपको ध्यान रखना पड़ेगा इससे दूसरे आपको आसानी से समझ पाएंगे दुपहर तीन से चार के बीच का समय आपके लिए लखी रहेगा बैंगनी कलर आपके लिए लखी रहेगा कुम राशी के जातक 5 जून 2023 धरूर राशी में चंद्रमा के गोचर के कारण आज आपका दिन बहुत ही शांती से गुजरेगा और बहुत सफलता आपको मिलेगी आज का दिन आपके लिए काफी लखी दिखाई दे रहा है आज आप अपना पूरा ध्यान अपनी चीज़ों पर लगा सकते हैं जो चीज़ें आपने अधूरी छोड़ी थी या जिन पर आप काफी समय से समय नहीं दे पा रहे थे तो आज आप उन चीज़ों को पूरा कर सक करते हैं अपने काम को बहतरीन तरीके से आज करिए आपको बहुत लाब होगा करियर की बात करते हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है करियर में आपको नई आपको सौपा जाएगा जिसकी वज़े से आपको आर्थिक लाब भी होगा आज आपको अच्छा आर्थिक लाब होते हुए दिख रहा है लेकिन ये सब तभी होगा जब आप पूरी मेहनत के साथ और पूरी ओनस्टी के साथ अपना काम करते हैं आज आपके बॉस आपका साथ दे सकते हैं आज के दिन आपकी सालरी बढ़ने के इंक्रिमेंस लगने के ऐसे आपको अच्छे शुब संदेश मिल सकते हैं आज के दिन आप अपने गोल्स पर काम कर सकते हैं अपने करियर में बहतरीन पर नाम आप पा सकते हैं लव लाइफ की बात करें तो बिना सोचे समझे कुछ भी करने का मूड है आज आपका आज का दिन लव लाइफ के लिए अच्छा है आज फाइनांस की बात कर लेते हैं तो आपके लिए आज बहुत ही लाब की स्थिती रहेगी फिनांशल लाब होते हुए दिख रहा है आज हेल्थ की बात करते हैं तो आपका स्वास संतोष जनक रहेगा आज फिर भी आप थोड़ा सा अगर ध्यान रखते हैं और व्यायाम करते हैं तब तो उससे अच्छा कुछ है इन आपके लिए जो लखी समय रहने वाला है सुबह सवा दस से दुपहर दो बजे तक का समय रहेगा लखी कलर आपके लिए जो रहेगा वह रेड कलर रहेगा लाल रंग रहेगा मीन राशी के जातक 5 जून 2023 धनु राशी में चंद्रमा के गोचर के कारण आज आप बेफिक्र महसूस कर सकते हैं आज आप अपने प्रियजनों के साथ अच्छा समय बिता सकते हैं मनुरंजन के समय बिता सकते हैं कहीं बाहर घूमने जा सकते हैं आज आप अपने तनाव से मुक्ट करने के लिए अपने दोस्तों के साथ महत्वपूर्ण समय जरूर बिता सकते हैं, काम के दबाव के चिंता ना करें, ज्यादा आपके लिए कोई दबाव क्रियेट नहीं होने वाला है और आप अपना काम समय पे कर पाएंगे, इस समय का भर पूरा आनंद उठाइए, लव लाइफ की बात करें, तो आज के दिन आप अपने मन में जितनी भी सवाल हैं, जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, वो अपने साथी के सामने रख देंगे, उनसे डिसकास कर पाएंगे, करियर की बात करते हैं, तो आज का दिन आपके लिए बहु अजिटी मिल सकती है, आर्थिक स्तिती आपकी आज सुधरते हुए दिख रहे हैं, फिनांशल सिचुएशन, फिनांशल गोल्स आपके अचीव होते हुए दिख रहे हैं, हेल्थ में किसी बिमारी का सही वक्त पर पता चलने की वज़ह से उसका इलाज शुरू हो जाएगा, अपने खान पान पर ध्यान दीजिए और हेल्थ का खास आपको आज ख्याल रखना है, आपके लिए लखी कलर सफेद रहेगा, सुबग 11 बचे से लेके दोपहर 1 बचे तक का समय आपके लिए महत्वपूर्न है, कोई भी important कारे आप इस समय पर कर सकते हैं, थैंक यू सो मच आप सभी अपना ध्यान रखें, मस्त रहें, स्वस्त रहें और एस्ट्रो योगी आप को जरूर डाउनलोड करें, पूरी जानकारी आपको दी जाएगी, आपकी birth date, time of birth, सब कुछ combine करके आपका birth chart study किया जाएगा, कुंडली हमारे विशेशग्य स्टडी करेंगे और आपक जानकारी देंगे कि आपको किस तरीके कि क्या remedies करनी है अपनी problems दूर करने के लिए, वो भी 100% privacy के साथ, अपने 2023 के बारे में जानने के लिए, आज ही डाउनलोड करें, आस्ट्रो योगी, पहला consultation फिल्कुल फ्री,